परिचय रिया आइस्क्रीम की शौकीन है वहा रेफरिजरेटर के डीप फ्रीजर से आइस्क्रीम बाहर निकालती है लेकिन उसे आश्चरे होता है कि आइस्क्रीम तरल की तरह बह रही है उसकी मा का कहना है कि पांच घंटे के लिए बिजली की आपूर्ती में रुकावट थी, तो आइस्क्रीम पिखल गई तो क्या ब्रिया मूल ठोस रूप में आइस्क्रीम को पा सकती है? इसका जवाब है हाँ, आये जाने की कैसे? उद्देशे इस पाठ के अंत में आप निम्ने करने में सक्षम हो जाएंगे परिवर्तन को परिभाशित करना भौतिक परिवर्तन को समझाना भौतिक परिवर्तनों के उदारण देना परिवर्तन हम कई परिवर्तन देखते हैं हमारे दैनिक जीवन में परिवर्तन के कुछ उदारण है भोजन का पकना लोहे का जंग खाना बर्फ का पिखलना परिवर्तन एक प्रक्रिया है जिसमें किसी पदार्त की अवस्था रंग, आकार, आकरिती, गुण, रासायनिक संगठन और संदचना में बदलावाता है परिवर्तन के प्रकार परिवर्तन दो प्रकार के होते हैं भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन इस पार्ट में हम भौतिक परिवर्तन का अध्ययन करेंगे जब पदार्त के आकार, आकरिती, रंग और अवस्था में परिवर्तन होता है तो इसे भातिक परिवर्तन कहा जाता है भातिक परिवर्तन के उधारण है बर्फ का पिखलन पानी का वाशपी करण पानी में चीनी या नमक का विकटन भातिक परिवर्तन के लक्षन कागस का एक टुकड़ा लीजिए एक कागस को हवाई जहाज बनाने के लिए इसे मोड़िये इसके आकार में परिवर्तन आया है लेकिन हम अपने मूल आकार के कागस के इस टुकड़े को वापस प्राप्त कर सकते हैं अतहा यह एक उद्ध क्रमणिये परिवर्तन है इस प्रक्रिया में कागस की रासाइनिक सलचना समान रहती है भौतिक परिवर्तनों के उदाहरन बच्चो गर्म करने पर बर्फ पानी में परिवर्तित हो जाती है जब इस पानी को 100 डिग्री सेंटिग्रेट पर गर्म किया जाता है तो यह वाश्प में परिवर्तित हो जाता है यह वाश्प ठंडा होने पर जल में परिवर्तित हो जाती है अतहां इस पूरी प्रक्रिया में जल की केवल अवस्था परिवर्तित होती है किन्तु उसकी रासाइनिक सलचना समान रहती है आईए, कोबार्ड क्लोराइट के गुलाबी रंग के क्रिस्टल लेते हैं गर्म करने पर ये क्रिस्टल नीले रंग में बदल जाते हैं जब पानी की कुछ बूंदें नीले क्रिस्टल पर डालते हैं तो वो गुलाबी रंग पुना प्राफ्द कर लेते हैं बच्चों, कपड़े के एक टुकड़े को चार वर्गाकार टुकड़ों में काटो अब एक टुकड़े की तुल्ना मूल कपड़े से करो लेकिन कपड़े का गुण समान रहता है अतहा ये एक भौतिक परिवर्तन है लवन का शुद्ध क्रिस्टल क्रिस्टली करण की प्रक्रिया से प्राप्त किया जा सकता है कौपर सल्फेट का शुद्ध क्रिस्टल तैयार करने के लिए बीकर में 100 मिलिलीटर पानी लीजिए पानी को अमलिये बनाने के लिए इसमें तनो सल्फियूरिक अमलिकी कुछ बूंदे डालिए पानी को गर्म कीजिए जब ये उबलने लगे तो इसमें कौपर सलफेट का चून धीरे धीरे डालिए और तब तक लगातार हिलाते रहिए जब तक की संत्रिप्त विलियन ना बन जाए विलियन को छान लीजिए इसे ठंडा होने दीजिए कुछ देर बाद आपको विलियन में नीले रंग के चमकदार कौपर सलफेट के क्रिस्टल कण दिखाई देंगे सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं वहाँ प्रक्रिया जिसमें किसी पदार्थ की अवस्था, रंग, आकार, आकरिती, गुण, रासायनिक संघटन और संदचना में बदलावाता है उसे परिवर्तन कहा जाता है जब पदार्थ के सिर्फ भौतिक गुणों में परिवर्तन होता है तो इसे भौतिक परिवर्तन कहा जाता है भौतिक परिवर्तन आस्थाई और उत्रक्रम्णिये होता है पदार्थों की रासायनिक संदचना भौतिक परिवर्तन में समान रहती है इसके विलियन से शुद्ध क्रिस्टल योगिक प्राप्द करने की प्रक्रिया को क्रिस्टिली करण कहा जाता है